हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी बीए, जो भी छात्र B.A 3rd year में है, B.A 3rd year में है, Economics का फर्स्ट पेपर लेके आए हैं, जिसमें हम mcq क्वेश्चनों की बात करेंगे, जिसे हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कहते हैं। ये 2021 के इम्प्रूवमेंट के लिए इम्पोर्टेंट होंगे। जो इम्प्रूवमेंट एग्जाम जो छात्र देने वाले हैं, mcq क्वेश्चन इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जो भी इम्प्रूवमेंट एग्जाम दे रहा है उन सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। आपसे वादा करता हूं कि यहां से 85% देखने को मिलेंगे। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहीं से पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चन पर पेपर के हिसाब से बात की जाए तो लगभग में 200 से 250 क्वेश्चन होंगे, 200 से 250 क्वेश्चन होंगे, बस इससे ज्यादा नहीं होंगे। आप इसको बहुत अच्छी तरीके से तैयार कर लेना है। मैं आपको दिखा देता हूं ये पीडीएफ कैसी दिखाई देगी, तो एक देख लीजिए, ये बहुत अच्छे नोट्स से हमने तैयार किया गया है। आप इन पीडीएफ को डाउनलोड जरूर कर लेना। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पीडीएफ का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लेना। इस प्रकार से आपको पूरी पीडीएफ दिखाई देगी, यूनिट बाय यूनिट भी दे रखे हैं। यदि देखी जाए पहला क्वेश्चन, आप यहां हमारी वीडियो को देखकर भी आप सिंपल तरीके से आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। लेकिन हम आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं आपको ये सिर्फ ये बता दूं कि जो हम डाल रहे हैं वो यूनिट बाय यूनिट भी डाल देंगे, कोई इश्यू नहीं होगा। यूनिट बाय यूनिट डाल देते हैं, ठीक है। यूनिट फर्स्ट हम इस वीडियो में देखेंगे, बाकी यूनिट सेकंड नेक्स्ट वीडियो में, उसके बाद थर्ड और उसके बाद फोर्थ यूनिट को देखेंगे। चारों यूनिट को एक साथ हम वीडियो को आपके सामने अपलोड कर देंगे यूट्यूब पर। आप इसको देखकर लगभग बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं। चारों वीडियो को देखना पड़ेगा। हमने दो बुकों से इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं। एक बुक के तो आपको हम यूट्यूब पे पब्लिश कर देते हैं, एक सेकंड बुक है उसकी पब्लिश नहीं करते। आप जब पीडीएफ को डाउनलोड करोगे उसमें दोनों पे बुकों से जो क्वेश्चन हमने बनाए हैं वो एक साथ आपको डाउनलोड हो जाएंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं कि वहां से कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। एक एक क्वेश्चन सेम टू सेम आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे और आप अच्छे नंबर से पास होंगे। तो सभी छात्रों से mcq वाले जो भी छात्र हैं जिनका इंप्रूवमेंट डला हुआ है Economics में, तो दोस्तों फटाक से, जिसे हम अर्थशास्त्र कहते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा, पहला क्वेश्चन का आप आंसर देंगे। देखिए यहाँ आंसर भी हमने इस प्रकार से मेंशन किए गए हैं, नीचे आंसर भी होंगे। देखो हर क्वेश्चन के नीचे आंसर होगा, आपको तकलीफ नहीं होने वाली है। लास्ट में ऑप्शन नहीं दे रखे कि बार बार ऑप्शन जाने लास्ट में जाना पड़े, ऐसा नहीं होगा। आपको हमारे Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। साथ ही साथ जो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी हमारे चैनल है जिसका नाम है B.A Paper Hacker, आप उसको भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा। B com B A B S C, आप बीए से रिलेटेड है तो B com paper hack, BA paper hacker को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां भी इन वीडियो को आप आसानी से देख पाएंगे। केवल वहां बीए बीए की वीडियो आपको देखने को मिलेगी और कोई नहीं मिलने वाली है। इसको देखिए। और Paper Hacker पर सभी टाइप की क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं, BA BSc BCom M MSc MCom high school inter BA BSc सबको दिए जाते हैं। तो इसलिए मैं छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप साथ में वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। यह बोला गया है कि आर्थिक विकास से तात्पर्य क्षमता में होने वाली वह दीर्घवृद्धि है जो जनसंख्या के उत्तरोत्तर विधियों वस्तुओं की मांग की पूर्ति करने के लिए होती है। ये बढ़ती हुई क्षमता उन्नतिशील प्रौद्योगिकी और संस्थागत एवं विचारित समायोजन पर आधारित है। ये किसकी परिभाषा है? एक बार सभी लोग इसका आंसर देंगे तो याद रखना आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, सीधे आंसर पे आना है, बाकी कुछ नहीं देखना है। इस प्रकार से आप पढ़ेंगे, जब हमारी नोट्स को डाउनलोड कर लेंगे, इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लेंगे, तब की बात कर रहे हैं हम आपसे। तो जो होता है साइमन, ठीक है, कुजनेट्स के द्वारा ये बताया गया, ये परिभाषा दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे, ठीक है, जो कुजनेट्स से साइमन उनके द्वारा ये दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्रीमती जो उर्सला जो हिक्स के अनुसार क्या हुआ, आर्थिक विकास शब्द का प्रयोग किया गया था, तो किसके लिए किया गया था आर्थिक विकास का प्रयोग? तो आप कहोगे विकासशील देशों के लिए किया गया था। आर्थिक विकास का मतलब विकासशील जो देश है उनके लिए इसका प्रयोग किया गया था, ठीक है, उर्सला के अनुसार इसको याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो प्रोफेसर थे साइमन कुजनेट्स, उनके आर्थिक समृद्धि या जिसे कह सकते हैं आर्थिक विकास को मापने के तरीका बताया था। उस तरीकों को क्या बताया था? जो तरीका बताया था वो राष्ट्र की आय को मापने का तरीका बताया था, ठीक है, याद रखना राष्ट्र की आय को मापने का तरीका बताया था इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्थिक विकास होता क्या है? एक बात बताएंगे, आर्थिक विकास जो होता है वो प्रेरित प्रक्रिया होती है। कैसी होती है बेटा? प्रेरित प्रक्रिया है, ठीक है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। आर्थिक विकास जो होता है वो प्रेरित प्रक्रिया है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्थिक विकास की प्रक्रिया में, सॉरी, आर्थिक विकास की प्रक्रिया से तात्पर्य किस परिवर्तन से है? तो सभी का आंसर आना चाहिए, उपरोक्त सभी से है, आर्थिक से भी है, सामाजिक से भी है, नैतिक, संस्थागत और सांस्कृतिक से भी है। उपरोक्त सभी की बात करेंगे यहाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, साफ दिखाई देता होगा, थोड़ा सा और जूमिंग कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, और सभी लोगों से कहते हैं इस वीडियो को एक लाइक जरूर करेंगे सभी लोग, जितने लोग देख रहे हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला है, आप बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ दोस्तों को शेयर कर दो। आपका भाई बहन high school inter BA BSc BCom competitive exam या फिर आर्मी की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए बहुत ही जरूरी है। यहां बोला गया है आर्थिक विकास की वह प्रक्रिया जिसमें प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है, ये क्या, ये वृद्धि क्या कहलाती है? ये दीर्घकालीन होती है। कैसी वृद्धि होती है बेटा? ये दीर्घकालीन होती है। यहाँ बोला गया है कि आर्थिक विकास की वह प्रक्रिया जिसमें प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है, ये कौन सी वृद्धि होती है? तो आप कहोगे ये दीर्घकालीन वृद्धि होती है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि की तुलना में क्या होता है? तो आप कहोगे ये व्यापारिक विचार होता है। आर्थिक विकास और आर्थिक वृद्धि की जो तुलना में वो व्यापारक कह सकते हैं या फिर व्यापक विचार कह सकते हैं, व्यापक विचार है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास की धारणा एक क्या होती है? आर्थिक विकास की जो धारणा की बात की जाए वो होती है प्रभु प्रवेग विचार कहलाती है, ठीक है, प्रोवेबिक विचार कहलाती है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आर्थिक प्रगति का संदर्भ संबंध होता है, आर्थिक प्रगति का जो संबंध होता है वो होता है दोस्तों प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि से होता है, प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि से होता है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, निम्न में कौन सी शर्त आर्थिक विकास के लिए अनिवार्य होती है? कौन सी ऐसी शर्त है जो आर्थिक विकास के लिए अनिवार्य होती है? तो सभी को आना चाहिए दीर्घकाल में होने वाली वृद्धि। ये क्या है? सभी के लिए ये अनिवार्य शर्त है, दीर्घकालीन में होने वाली वृद्धि या दीर्घकाल में होने वाली, इसको कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास के साथ साथ जो कृषि क्षेत्र का हिस्सा गिरता जाता है ये किसमें होता है? तो आप कहेंगे राष्ट्रीय आय और श्रमिक शक्ति दोनों में, ठीक है, राष्ट्रीय आय और श्रमिक शक्ति दोनों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक विकास की आय के लिए कौन सा बेहतर माप है? आर्थिक विकास के माप के लिए कौन सा बेहतर माप है? तो सभी को पता है वो है राष्ट्रीय आय। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विभिन्न देशों के आर्थिक विकास की तुलना में प्रयुक्त प्रमुख जो मापदंड कहलाता है वो कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। किसी एक मैं कह सकते हैं मौद्रिक इकाई में व्यक्त प्रति व्यक्ति आय। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किसी राष्ट्र के आर्थिक विकास की वास्तविक माप क्या होती है? आप सभी को पता है प्रति व्यक्ति आय कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक वृद्धि की आर्थिक वृद्धि की धारणा आर्थिक दृष्टि से ऐसे उन्नत देशों के लिए उपयुक्त है जहां पर संसाधन ज्ञात और विकसित है। ये किसका कथन है? तो आप सभी को पता है ये उर्सला का कथन था, श्रीमती उर्सला का कथन था, जिसे उर्सला हिक्स का नाम हिक्स भी कहा जाता है, ये फुल इसका नाम है। तो उर्सला को याद रखना, ठीक है। आर्थिक विकास जब भी बात करें तो उर्सला की बात याद आ जाना आ जाना चाहिए आपको, ठीक है।
मैं इस वीडियो को सिर्फ आपको अपने ध्यान से सुनना है और आप सुन के बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो को बस देखना है और समझना है थोड़ा सा, बाकी कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं आपको ज्यादा वो नहीं दे रहा हूँ टाइमिंग की, आपको टाइम लगेगा वीडियो को देखते हुए। फटाफट इस वीडियो को एंड करता हूँ और आप हाँ इसको एक लाइक जरूर करेंगे और पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ कह रहा है आर्थिक वृद्धि दीर्घकाल में होने वाले क्रमिक और सत पर, कह सकते हैं सतत परिवर्तन है जो जो बचत और जनसंख्या की वृद्धि की सामान्य दर से आता है। ये कथन किसका है? तो आप सभी को पता है ये कथन ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, जिसे हम सिम्पुटी सिम्पुटर कहते हैं। इन सिम्पुटी का, सिम्पुटर का है तो ऑप्शन नंबर सभी का ऑप्शन नंबर सी आना चाहिए, ठीक है। तो सिम्पुटर इसे बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाते हैं, इसमें कौन सा कथन सत्य है? तो सभी को पता है आर्थिक विकास विकासशील देशों के विकास से संबंधित होता है। आर्थिक विकास जो होता है वो विकासशील देशों के विकास से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सार्थिक, यहाँ कह रहा है आर्थिक विकास साधारणतः आर्थिक कल्याण में एक वृद्धि है, ये कथन किसका है? तो सभी को पता है ये कथन जो है वो सीपी किंडल वर्जर का है। सभी का ऑप्शन नंबर सी की ओर जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहां कह रहा है एक अर्ध विकसित देश ये है जिसमें मानव शक्ति का अपूर्ण आदोहन एवं संशो, संशोधित प्रकृति संसाधनों का सह अस्तित्व होता है। ये एक परिभाषा किसकी है? तो सभी को पता है ये प्रोफेसर जे आर हिक्स की है, ठीक है। जे आर हिक्स जो था उसकी है। ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है अल्प विकसित देशों में देश वे देश हैं जिनमें क्या होता है, अल्प विकसित देश वे देश हैं जिनमें क्या होता है, क्षमता और प्रतियुक्त अवस्थाओं में होती है, क्षमता अप्रयुक्त अवस्थाओं में होती है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। क्षमता है वो अप्रयुक्त अवस्था में होती है। ये क्या होता है, आ, अल्प विकसित देशों में ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है अल्प विकसित देश वे हैं जो विकसित देशों की तुलना में अपनी जनसंख्या और प्रकृति प्रकृति संसाधनों की तुलना में कम पूंजी से संपन्न होते हैं। ये परिभाषा किसकी है? तो आप सभी को पता है ये जो नर्क्स की है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, जिसे हम नक्शे भी कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया एक अल्प विकसित देश वह है जिसमें एक और एक और अधिक और कम अंश में मानव शक्ति बेकार हो और दूसरी ओर प्रकृति संसाधनों का पूर्ण विदोहन ना हो, वे परिभाषा किसकी है? तो सभी को पता है ये भारतीय योजना आयोग की परिभाषा है। ऑप्शन नंबर ए बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एक अर्ध विकसित देश में निहित है। क्या निहित होता है? तो आपको सबको पता है, उपरोक्त सभी होता है। जैसे कि आप निम्न पूंजी का निर्माण करना, ठीक है, आशो आशोषित मानव और प्राकृतिक संसाधन के बारे में और निर्धनता से दुष कह सकते हैं दुष्क्रय दुष्चक्र करना, ये सब क्या है, उपरोक्त सभी हमारे अर्ध विकसित देश की निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, किसी देश के अल्प विकसित होने का कारण क्या होता है? तो आप सभी को पता है, उपरोक्त है। जैसे कि पूंजी संचयन का अभाव होना, गरीबी होना और साथ ही साथ जंगलीय कठिनाई होना, ये सभी क्या होते हैं, अल्प विकसित देश की पहचान होता है या फिर कारण होता है। ठीक है, इस कारण से ही क्या होता है, अल्प विकसित देश होते हैं जिसका विकास नहीं हो पाता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है, अल्प विकसित देशों में किस क्षेत्र में आय की आय की समानताएं अधिक पाई जाती हैं? तो सभी को बताइए, सेवा के क्षेत्र में सबसे अधिक समानताएं पाई जाती हैं। अल्प विकसित देश विश्व की गंदी बस्तियां हैं, ये कथन किसका है? तो सभी को पता है ये कथन किसने <clears throat> कहा था। ये कहा था कि जो अल्प विकसित देश होते हैं वो विश्व की गंदी बस्तियां हैं, ये किसी ने कहा होगा, तो आप सभी का आंसर आना चाहिए सी ऑप्शन। ठीक है, केरनर कह सकते हैं केनर क्लास ने कहा था, ऑप्शन नंबर सभी का सी की ओर जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अर्थ अर्थव्यवस्था को किस श्रेणी में रखा गया है? सभी का आंसर आना चाहिए। भारतीय अर्थव्यवस्था को किस श्रेणी में रखा गया है? तो आप कहोगे विकासशील अर्थव्यवस्था में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा छह आर्थिक रूप से पिछड़े अल्प विकसित देशों का सूचक है? देशों का सूचक है तो आपको उपरोक्त सभी का उच्च दर मृत्यु दर का, उच्च जन्म दर का और उच्च निरक्षरता का और साथ कृषि जनसंख्या की अधिक घनत्व का। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, उपरोक्त सभी हो जाएगा। अल्प विकसित राष्ट्र की सामान्य विशेषता होती है तो सभी को पता है उपरोक्त सभी होती है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, जिसे पूंजी की न्यूनता प्रधान और कृषि की प्रधानता और कृषि एवं आकुशन कह सकते हैं आकुशन और पिछड़ा होना। ऑप्शन नंबर जिसने भी डी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि भारत एक अमीर देश है जहां गरीब लोग विकसित होते हैं, सॉरी निवास करते हैं। भारत एक क्या है, अमीर देश है जहां क्या होता है, गरीब लोग निवास करते हैं। ये किसका आशय है? तो आप सभी का आना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, प्रकृति एवं मानवीय दोनों साधनों से साधनों में अप्रयुक्त उत्पादन क्षमता का होना, ये सभी का ये एक एक उदाहरण कह सकते हैं इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे, प्रकृति और मानवीय दोनों साधनों में आयुक्त उत्पादन क्षमता का होना, ये क्या होता है, गरीब लोगों को निवास देने के बराबर होता है। इस प्रकार से यह आशय कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्ध विकसित देश वह है जो गति प्रगतिशील देशों की तुलना में अपनी जनसंख्या और प्रकृति संसाध प्राकृतिक साधनों के संबंध में कम पूंजी से संपन्न होता है, ये इस परिभाषा किसकी है? तो आप सभी का आना चाहिए, क्या जो अभी हमने पहले बताया था, ठीक है, कह सकते हैं नर्क्से जो थे, ठीक है, नक्शे, सिंपली नक्शे को याद रखिए, आपको याद रहेगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऊपर भी इसका पूरा नाम नहीं दिया था, केवल नक्शे दे रखा था, तो इसको आप याद कर लीजिए, ठीक है, रेगनर नक्शे था, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है एक ही ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्प विकसित देशों में, अल्प विकसित देशों के आर्थिक विकास का मुख्य आर्थिक बाधा क्या होती है? तो आप सभी कहेंगे बाजारों की अपूर्णता होती है, ठीक है, बाजारों की अपूर्णता होती है। ऑप्शन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन के अल्प विकसित देशों की आर्थिक विकास के मुख्य सामाजिक बाधा क्या है? तो सभी को सामाजिक रीति रिवाज के बारे में ये आर्थिक, ये सामाजिक बाधा कहलाती है। आर्थिक बाधा करें तो आप कहोगे आर्थिक बाधा, आर्थिक बाधा की जब भी बात करेगा तो आप याद रखना बाजार की अपूर्णता, ठीक है, और साथ ही साथ ये सामाजिक की बात करें तो उसमें रीति रिवाज के बारे में बोलना है, ठीक है। और अल्प विकसित देशों का जो तीव्र गति से आर्थिक विकास ना हो हो सकने के लिए क्या होता है, उपरोक्त सभी होगा, जैसे कि सामाजिक जो घटक होंगे वो उत्तरदायी होंगे, आर्थिक एवं सांस्कृतिक घटक उत्तरदायी होंगे, आर्थिक घटक भी उत्तरदायी होंगे, उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, अल्प विकसित अर्थव्यवस्था में जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित में निम्नलिखित किस कारण से आर्थिक विकास में बाधक है? तो आप कहोगे उपरोक्त सभी से है, बेरोजगारी की समस्या बढ़ेगी जब जनसंख्या बढ़ेगी तो जीवन की स्तर में कमी आ जाएगी और साथ ही साथ क्या हो जाएगा भैया, ठीक है, और प्रकृति व्यक्ति जो होता है ना, प्रति व्यक्ति आय में कमी हो जाएगी, उपरोक्त सभी ये हो जाएंगे जब उसमें जनसंख्या की वृद्धि होगी, ये तो सभी को पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक विकास एक, आर्थिक विकास देखिए कह रहा है आर्थिक विकास असंभव है, क्या है, असंभव है यदि वह लोग के दिमाग में उत्पन्न नहीं होता, ये कथन, तो ये कथन किसका था? तो आपको मैंने पहले बताया जो कियरनर क्रॉस थे उसका ये था कथन, ऊपर भी बता चुका हूं कि आर्थिक विकास असंभव है यदि वह लोगों के दिमाग में, लोगों के क्या हो कि दिमाग में उत्पन्न नहीं हो, तो ये कथन किसका होगा, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिश्रित जो अर्थव्यवस्था की क्या विशेषता है, आर्थिक व्यवस्था की क्या विशेषता होगी, मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं? तो सभी का आना चाहिए, निजी और जो सामाजिक क्षेत्र का एक कह सकते हैं एक साथ रह, रहते हैं, जो निजी और जो सामाजिक क्षेत्र एक साथ रहते हैं तो ये मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता कहलाती है। ऑप्शन नंबर यहाँ बी की ओर जाएंगे। यूनिट नंबर टू को हम यूनिट नंबर पार्ट नंबर टू में डालेंगे, ये हमने पहले बोल रखा था। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए, और हाँ पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लीजिए, मैं आपसे वादा करता हूं यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.